गुरुमार को गुप सूचना के अधार पर SDPO उपेंद परशाद ने दो पिस्टल के साथ एक वीवक को गिराफ़तार किया बताया जाना कि वीवक किसी घटना को अंजाम देने के इरादे से जेल रोड में दोनों हाथ में पिस्टल लहरा रहा था तब ही किसी ने इसकी सूचना SDPO को दे दिया सूचना मिलते ही SDPO ने जेल रोड पहुच कर वीवक को दो पिस्टल के साथ रंगे हाथ गिराफ़तार कर लिया गिराफ़तार वीवक अपने नाम रौकी मांजी बताता है फिलहाल SDPO ने इवक को टाउन थाना को सुपूर्द कर दिया है SDPO ने बताया कि कुप सूचना के अधार पर इवक को दो देशी पिस्टल के साथ गिराफ़तार कर टाउन थाना को सौप दिया गया है जहां उससे पूस्तरच की जाएगी आखेनिस 24 के लिए पतना से भी होल रिपोर्ट झाल